हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम चर्चा करेंगे HP TGT Commission के बारे में कि HP TGT Commission exam कब होगा। बहुत सारे फ्रेंड्स मेरे से ये पूछ रहे थे कि सर आप HP TGT Commission कब होगा, आप इसके ऊपर वीडियो बनाइए और इसका एग्ज़ाम डेट कब तक आएगी, आप इसके बारे में बताइए। तो फ्रेंड्स इसके ऊपर हम डिटेल से चर्चा करेंगे और जितने भी जो फ्रेंड्स पुराने फ्रेंड्स हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और जितने भी जो नए फ्रेंड्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर HP TGT Commission की सीरियस तैयारी करवाई जाती है और जो जितने भी नए कैंडिडेट जो HP TGT Commission की तैयारी कर रहे हैं और जो इस इस बार HP TGT Commission exam देना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। और आप भी अगर सीरियस कैंडिडेट हैं तो आप जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चर्चा करते हैं HP TGT Commission के बारे में कि HP TGT Commission exam कब तक हो सकता है, कब इसकी जो एग्ज़ाम डेट आएगी। तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी ये बताया था कि जो टेन सितंबर की जो हाई कोर्ट की सुनवाई थी, हाई कोर्ट की सुनवाई से इसकी जो अगली सुनवाई को एक्सटेंड नहीं किया गया है, ठीक है, जो अगली सुनवाई थी इसको एक्सटेंड नहीं किया गया था। इसका मतलब ये बनता है कि जो एग्ज़ाम डेट है वो जल्द से जल्द आ सकती है, ठीक है, क्योंकि अगर सुनवाई को एक्सटेंड किया जाता तो ये मामला लगातार अटकता रहता, ठीक है, इसकी सुनवाई डेट लगातार एक्सटेंड होती जाती। अब जब इसकी अगली सुनवाई को एक्सटेंड नहीं किया गया है तो ऐसा लगता है कि जो इसकी सुनवाई थी, जो ये मामला है वो जल्द से जल्द हल होगा, ठीक है, जल्द से जल्द हल होगा। और जब ये हल हो जाएगा तो नेचुरल है कि जो उसकी एग्ज़ाम डेट है वो अनाउंस कर दी जाएगी HPSSC के द्वारा। और जब HPSSC इसकी एग्ज़ाम डेट को अनाउंस कर देगा तो एग्ज़ाम भी जल्द हो जाएगा फिर, ठीक है। तो आप जो तैयारी कर रहे हो तो आप तैयारी को कंटिन्यू रखिए। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि सितंबर में इसकी जो एग्ज़ाम डेट होने की अब संभावना बहुत कम बची है, ठीक है। सितंबर में जो एग्ज़ाम डेट है वो होने के काफ़ी कम चांसेस हैं और अक्टूबर में, ठीक है, अक्टूबर में बहुत सारे एग्ज़ाम होने हैं और जो इसकी एग्ज़ाम डेट है वो इसमें जो एग्ज़ाम डेट के लिए जो जगह बचती है वो बहुत ही कम है, ठीक है, थोड़ी बहुत है। अगर हो सकता है अगर HPSSC जल्द ही इसकी ये घोषणा कर दे कि जो इसका एग्ज़ाम डेट होगा तो ऐसी संभावना है कि अक्टूबर में हो सकता है। अगर इसमें कोई डेट्स बच जाती है तो इसमें अक्टूबर में हो सकता है, लेकिन ऐसा भी संभव है कि इसका जो एग्ज़ाम है वो नवंबर तक जा सकता है। अगर जो इसकी एग्ज़ाम डेट HPSSC को नहीं मिल पाई सही समय पर, तो जो एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम होने की संभावना फिर नवंबर में भी हो सकती है, ठीक है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर HPSSC के लिए विकल्प बचेंगे कि वो एग्ज़ाम को कराए तो वो अक्टूबर में ज़रूर करवाएगी, क्योंकि ऐसा होता है कि एग्ज़ाम को ज़्यादा समय तक डिले नहीं किया जाता है। लेकिन अगर डेट बचेगी तो ज़रूर करवाएगी, अगर नहीं होगा तो फिर नवंबर में हो सकता है। तो आप मान के चलिए कि जो एग्ज़ाम है वो अक्टूबर और नवंबर में कभी भी हो सकता है, ठीक है। अक्टूबर और नवंबर के बीच में होगा, ज़रूर होगा और जल्द ही होगा। और जितने भी फ्रेंड्स हैं जो लगातार ये डाउट्स में हैं कि सर एग्ज़ाम कब होगा कब होगा, ज़रूर होगा और जल्द होगा, ठीक है। आप पॉजिटिव रहिए और तैयारी को तैयारी को कंटिन्यू रखिए, ठीक है। मैं जितने भी फ्रेंड्स हैं और लगातार यही बता रहा हूँ कि आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए। अगर आपके पास समय मिल रहा है तो आप तैयारी को कंटिन्यू रखिए और आप डिटेल से पढ़ लीजिए। अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं और आपके पास समय है तो आप डिटेल से ज़रूर पढ़ लीजिए, ठीक है। जब एग्ज़ाम डेट आ जाएगी तो आप रिवीजन कर लेना, ठीक है। अब ये तो है नहीं कि इसकी जो एग्ज़ाम डेट नहीं आएगी, एग्ज़ाम डेट ज़रूर आएगी। अगर आपके पास ज़्यादा समय मिल रहा है तो आप जितने भी इसका सिलेबस है, मैंने पहले बताया कि जो इसका सिलेबस है वो काफ़ी वाइड है और जब एग्ज़ाम डेट आ जाएंगी तो आपके पास समय नहीं बचेगा। आपके पास अप्रॉक्सीमेट 20 से 30 दिन होंगे और 20 से 30 दिन में आप कैसे इसके सारे के सारे सिलेबस को कंप्लीट कर पाओगे। तो अभी आपके पास समय है, अब वैसे भी इसमें इसके लिए काफ़ी समय मिल चुका है, 6 मंथ से ज़्यादा समय मिल चुका है। और जो कैंडिडेट तैयारी नहीं कर रहे हैं और उनको ये समय मिल रहा है तो आप समय का सदुपयोग कीजिए। आप क्यों बार-बार इसी के बारे में सोच रहे हैं कि सर एग्ज़ाम कब होगा, कब इसकी एग्ज़ाम डेट आएगी। अगर आप ये सोच रहे हैं तो आप इसके लिए एक तरीके से आपकी जो स्ट्रेटजी है वो नेगेटिव स्ट्रेटजी है और कभी भी एग्ज़ाम डेट के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, ठीक है। जब एग्ज़ाम होगा तो उसके लिए एग्ज़ाम डेट ज़रूर आ जाएगी, ठीक है, और जल्दी आ जाएंगी। अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं और आप तैयारी कर रहे हैं और बार-बार यही सोच रहे हैं कि सर एग्ज़ाम कब होगा कब होगा, तो आप जो आपके जो कॉम्पिटिटर हैं आप उनको मौका दे रहे हैं तैयारी करने का, ठीक है। तो आपको इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए। और HPSSC, जैसा कि मैंने बताया है कि जो HPSSC है वो हमेशा ही समय पर समय पर एग्ज़ाम को करवाने के लिए वचनबद्ध होती है, ठीक है, क्योंकि वो, वो भी नहीं चाहती कि एग्ज़ाम डिले होता रहे और जो एग्ज़ाम डिले होता रहेगा तो वो जो नेक्स्ट ईयर की वैकेंसी है वो कब बढ़ेगी। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया कि जो नेक्स्ट ईयर की वैकेंसी है वो दिसंबर जनवरी में निकल आती है, और जब पिछली जो वैकेंसीज नहीं फिलअप होगी तो अगली कैसे होगी। तो मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि HPSSC के द्वारा गंभीरता दिखाई जाती है और वे भी वचनबद्ध होती है कि जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम इसका हो जाए। अब कोर्ट में लटका हुआ है, कोर्ट में इसकी एग्ज़ाम डेट को एक्सटेंड नहीं हो रही है, तो इसका आप मतलब निकाल लीजिए कि जो इसका एग्ज़ाम है वो जल्द से जल्द होगा। तो आप अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं और अगर आप पॉजिटिव वे में सोच रहे हैं तो आपको एग्ज़ाम डेट के बारे में नहीं सोचना चाहिए, ठीक है। आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए और लगातार आपको कंटिन्यू रखना चाहिए, ठीक है। अगर आप इसके बारे में लगातार सोचते रहें कि एग्ज़ाम कब होगा, कब होगा, कब होगा, कब इसकी एग्ज़ाम डेट आएगी, तो आप अपने कंपटीटर को मौका दे रहे हैं, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि वैकेंसीज बहुत कम होती है और कैंडिडेट बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। और अगर एक लाख प्लस कैंडिडेट हैं और 500 के आसपास वैकेंसी है तो आप देख लीजिए कि एक वैकेंसी के ऊपर कितने कैंडिडेट फाइट कर रहे हैं। तो मेरा आइडिया आप समझ गए होंगे, और अगर आप इससे थोड़ा बहुत सेटिस्फाई हैं जैसे कि मैंने बताया वीडियो पे, तो आप अपने कमेंट ज़रूर इसमें डालिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और मुझे आशा है कि आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और इस बार आप बार-बार इसमें एग्ज़ाम डेट के बारे में मत पूछिए और नहीं पूछेंगे, और आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और जितने भी नए फ्रेंड्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस चैनल के साथ जरूर जुड़िए और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स।